हेलो दोस्तों, आप सभी को नमस्कार, जय हिंद। आज की इस वीडियो में हम करेंगे कक्षा छः विज्ञान अध्याय आठ है, इसमें शरीर में गति। तो इससे पहले हम हाफ लेसन पहले वीडियो में समझ चुके हैं पाठ्यपुस्तक में। तो आज मैं आगे कराऊंगा आपको इसमें, ठीक है। अगर आपने नहीं देखी वीडियो तो पहले आप देख सकते हो, इसी चैनल पे आपको मिल जाएगी। तो आगे चलते हैं। तो इससे पहले हम वीडियो में इस लेसन में संधियों के बारे में कि हमारे शरीर में जोड़ कौन-कौन से होते हैं, कैसे होते हैं और कहाँ पे होते हैं, तो संधियों के बारे में हम पढ़ चुके हैं। इसमें हमने धुराग्र संधि, हिंज संधि, कंदु खल्लिका संधि, ठीक है, और अचल संधि, ये संधियाँ सभी कर ली हैं। तो आगे है आपके पास, अब कंकाल किसे कहते हैं, ये प्रश्न आता है। कंकाल किसे कहते हैं, ठीक है, कंकाल किसे कहते हैं, ये प्रश्न आता है। तो इसमें आप क्या करोगे, तो इसमें है आपके पास जैसे कंकाल किसे कहते हैं, तो कंकाल किसे कहते हैं परिभाषा आती है तो आपने लिखना है हमारे शरीर की सभी अस्थियाँ, ठीक है, हमारे शरीर की सभी अस्थियाँ, अस्थियाँ का मतलब हड्डियाँ। फिर आगे लिखना है शरीर को एक सुंदर आकृति प्रदान करने के लिए एक ढांचे का निर्माण करती है और इस ढांचे को हम कंकाल कहते हैं, ठीक है। तो शरीर को एक सुंदर आकृति प्रदान करने के लिए हमारी अस्थियां जो हैं एक ढांचे का निर्माण करती हैं जिसे हम कंकाल कहते हैं, ठीक है। तो हमारे शरीर में हड्डियों के ढांचे को कंकाल कहते हैं। तो इसमें जब हम अपने शरीर की हड्डियों का कैसे पता लगाते हैं कि हमारे शरीर में कहाँ पे हड्डी है, कैसी है, तो उसके लिए हम एक्सरे का प्रयोग कर सकते हैं। एक्सरे चित्र से हम शरीर के सभी कठोर अस्थियों की आकृति का पता लगा सकते हैं, पता चला सकते हैं, ठीक है। तो आपके पास जैसे ये कंकाल का चित्र है, ये हमारे शरीर का कंकाल है जो सभी हड्डियों से मिलकर बना है, तो इसे हम कंकाल कहते हैं। हड्डियों से मिलकर बने ढांचे को कंकाल कहते हैं, ठीक है। तो ये हमारे शरीर का कंकाल है, कंकाल का चित्र है जिसमें आपको पूरे शरीर की सभी हड्डियां दिखाई दे रही हैं, मानव कंकाल, ठीक है।
तो ये मानव कंकाल का चित्र है, देख लीजिए, ठीक है। इसे हम मानव कंकाल तंत्र कहते हैं, जिसमें सभी हड्डियाँ दिखाई गई हैं। उसके बाद है आपके पास, तो ये देखिए एक्सरे का चित्र होता है। ये एक्सरे से हम पता लगा सकते हैं कि हमारी हड्डी ठीक है या कहीं से टूटी तो नहीं, ठीक है। तो ये हमारे टखने एवं घुटने की संधियों के एक्सरे चित्र हैं, ठीक है। तो ये हमारा घुटना है जैसे, और ये टखना और घुटना है जो उसका चित्र है, चित्र दर्शाया गया है। एक्सरे फिल्म में देखा गया है कि ये हड्डी का जॉइंट कैसा है, कैसा यहाँ पे संधि होती है। अब आप अपनी उंगलियों को मोड़िए, ठीक है। तो हम का ये हमारी उंगलियां कहाँ से मुड़ती हैं? जहाँ पे संधि होती है, संधि स्थल पर ही मुड़ सकती है। फिर उसके बाद आप अपनी हथेली के पिछले भाग को स्पर्श करते हैं, यानी उल्टे हाथ को जब हम दूसरे हाथ से स्पर्श करते हैं तो हम अनुभव करते हैं कि इसमें अनेक अस्थियां हैं, अनेक हड्डियां हैं, ठीक है। तो कलाई जो है लचीली होती है, यह अनेक छोटी छोटी अस्थियों से मिलकर बनी है, जिन्हें कार्पेल कहते हैं। कार्पेल किसे कहते हैं? जो हमारा हाथ है, हाथ जो है छोटी छोटी हड्डियों से मिलकर बना है, जिसे हम कार्पेल कहते हैं। यदि इसमें मात्र एक ही हड्डी होती तो क्या होता? तो हमारा हाथ मुड़ता नहीं, तो हम जो जो भी काम अब कर सकते हैं अपने हाथ के साथ वो हम नहीं कर पाते। तो ये हमारे हाथ का जो देखिए चित्र है, जिसमें ये हड्डियाँ दर्शाई गई हैं। अब आप अपने हाथ में हड्डियाँ गिन सकते हैं, कितनी हड्डियाँ होती हैं। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच तो ये होगी, पाँच ही ये होगी, दस, पाँच, पंद्रह। तो जो उंगलियां हैं, उंगलियों में देखिए एक, दो, तीन, चार, एक उंगली में चार हड्डियां हैं, ठीक है। और चार उंगलियों में सोलह हड्डियां हो जाएंगी। और अंगूठा जो है उसमें हमारे पास अंगूठे में तीन ही हड्डियां होती हैं, ठीक है। तो ये जो हड्डियां हैं छोटी छोटी, इनको हम कैप्रोल कहते हैं। क्या कहते हैं? कैप्रोल। तो इन्हें छोटी छोटी हड्डियों को हम कार्पेल कहते हैं, कार्पेल। जिन हड्डियों से हमारा हाथ मिलकर बना है उन्हें कार्पेल कहते हैं। और ये कितनी हैं? ये हैं चार चौके सोलह और तीन उन्नीस हड्डियाँ एक हाथ में होती हैं हमारे, ठीक है। कितनी हड्डियाँ होती हैं? उन्नीस। आगे चलते हैं।
अब ये जो चित्र आपको दिखाई दे रहा है, ये चित्र होता है हमारी पसलियों का, ठीक है। तो जब हमारे जहाँ पे सांस हैं, फेफड़े लेते, फेफड़े हैं, तो उनके ऊपर एक हड्डियों का एक ढांचा है जो हमारे हृदय की और हमारे फेफड़ों की रक्षा करता है। इस हड्डियों के ढांचे को हम पसलियाँ कहते हैं, पसली पिंजर कहते हैं। और इसमें देखिए आगे की तरफ बारह हड्डियाँ एक साइड में हैं और बारह ही हड्डियाँ दूसरी साइड में हैं, ठीक है। तो इन्हें हम अस्थि पिंजर, ये पिंजर, पसली पिंजर कहते हैं। पसलियाँ विशेष रूप से जुड़ी होती हैं। वे वक्ष की अस्थि और मेरुदंड से जुड़कर एक बॉक्स का रचना करते हैं जिसे पसली पिंजर कहते हैं। वक्ष के दोनों तरफ बारह पसलियाँ होती हैं, ठीक है। हमारे शरीर में महत्वपूर्ण अंग इसमें सुरक्षित रहते हैं, ठीक है। तो पसली पिंजर में एक तरफ कितनी हड्डियाँ होती हैं? बारह होती हैं, बारह पसलियाँ होती हैं एक तरफ और बारह दूसरी तरफ होती हैं, तो ये चौबीस पसलियाँ हो जाती हैं हमारे पसली पिंजर में। उसके बाद आता है हमारा मेरुदंड। क्या आता है? मेरुदंड। तो जो ये चित्र आप देख रहे हो ये मेरुदंड का चित्र है, इसे आप रीढ़ की हड्डी भी बोलते हो, ठीक है। तो आप क्या करोगे, अपनी उंगलियों को अपने मित्र की गर्दन से आरंभ करना है और उसकी पीठ पर नीचे की ओर लाइए, ठीक है। आपने क्या करना है, गर्दन से शुरू करना है, उंगली रखनी है दबा के और अपने मित्र की जो गर्दन है उसके वहाँ से गर्दन से शुरू करना है और हाथ को दबाते हुए नीचे की तरफ आना है रीढ़ की हड्डी के ऊपर। तो आप अनुभव जो भी रचना करोगे इसे मेरुदंड कहते हैं, ठीक है। यह अनेक छोटी छोटी हड्डियों से, अस्थियों से मिलकर बना है जिसे कशेरुका कहते हैं। तो प्रश्न आता है कशेरुका किसे कहते हैं, तो आपने आंसर लिखना है मेरुदंड जिन छोटी छोटी अस्थियों से मिलकर बना है उसे कशेरुका कहते हैं। और मेरुदंड जो होता है वो तैंतीस कशेरुकाओं से मिलकर बना होता है। ये जो आप देख रहे हो इसमें ये सभी हड्डियाँ कशेरुकाएँ हैं, ये तैंतीस होती हैं। जैसे एक है, दो है, तीन है, तो ये टोटल जो यहाँ से नीचे तक है ये तैंतीस कशेरुकाएँ होती हैं जिनसे मिलकर मेरुदंड बना होता है। तो पसली पिंजर भी वक्ष क्षेत्र की इन अस्थियों से जुड़ा होता है। तो जो पसली पिंजर हमने ऊपर देखा वो भी इसके साथ जुड़ा होता है पीछे की तरफ, ठीक है। फिर यदि मेरुदंड एक ही सीधी अस्थि होती तो क्या होता, तो हम ना ही झुक पाते, तो नीचे झुकना असंभव हो जाता है यदि मेरुदंड एक ही अस्थि से, एक ही हड्डी से मिलकर बना होता, ठीक है। फिर उसके बाद आपने क्या करना है, उसके बाद है हमारे पास ये चित्र जो है कंधे की अस्थियों का चित्र है, जो हमारे कंधे हैं, कंधे पीछे की तरफ हैं जो, तो वहाँ पे हम उभरी हुई दो हड्डियाँ देखते हैं, ठीक है। तो कंधों के समीप दो उभरी हुई हड्डियाँ अस्थियाँ दिखाई देती हैं, इन्हें हम कंधे की अस्थियाँ कहते हैं। तो ये कंधे की अस्थि है, एक इधर है दूसरी दूसरी तरफ है, तो इसे हम कंधे की अस्थि कहते हैं, जो हमारे पीछे कमर में होते हैं ऊपर की साइड, ठीक है। ये दो होती हैं उभरी हुई अस्थियाँ, इन्हें कंधे की अस्थियाँ कहते हैं। अब जो आप ये चित्र देख रहे हो, ये श्रोणी अस्थि का चित्र है, यानी हमारे जहाँ कुल्ले होते हैं, कुल्लों के अंदर जो हड्डियाँ होती हैं वो ये श्रोणी अस्थि होती है, ठीक है। ये हमारे जो पेट में अनेक अंग होते हैं उनकी रक्षा करती है और हमें हम इसी के सहारे पर बैठते हैं, ठीक है। तो उसके बाद है आपके पास ये श्रोणी अस्थि है। आगे ये मानव खोपड़ी होती है। मानव खोपड़ी का क्या काम होता है? ये खोपड़ी जो होती है मस्तिष्क को परिबद्ध करके उसकी सुरक्षा करती है, ठीक है। मस्तिष्क की रक्षा करती है क्योंकि मस्तिष्क बहुत ही कोमल भाग होता है, इसलिए हमारी खोपड़ी की हड्डी जो होती है बहुत मजबूत होती है, जो मस्तिष्क की रक्षा करती है। फिर उसके बाद है प्रश्न आता है उपास्थि किसे कहते हैं? तो इसकी परिभाषा आपने लिखनी है। कंकाल के कुछ अतिरिक्त अंग भी होते हैं जो हड्डियों जितने कठोर नहीं होते, उन्हें मोड़ा जा सकता है, यानी वो कोमल होते हैं, उन्हें उपास्थि कहते हैं, ठीक है। कंकाल में कुछ अतिरिक्त अंग भी होते हैं जो हड्डियों जितने कमज़ोर मजबूत नहीं होते, कठोर नहीं होते और उन्हें मोड़ा जा सकता है, उन्हें उपास्थि कहते हैं। तो जैसे हम कान को स्पर्श करते हैं तो आप कठोर अस्थि भाग का अनुभव करते हैं जिसे मोड़ा जा सकता है, ठीक है। तो ये देखिए चित्र में, तो ये कान के ऊपर जो है, ठीक है, तो ये कान के ऊपर वाला जो हिस्सा है उसको पकड़ रहा है। देखिए यहाँ पे जहाँ पे पकड़ रहा है ये, यहाँ पे हमें कठोर भाग नज़र आता है, लेकिन हम उसको मोड़ सकते हैं। तो ये उपास्थि से मिलकर बना है। हमारा कान में जो अस्थि होती है उसे उपास्थि कहते हैं, जो कमजोर कम कोमल होती हैं। और जो ये वाला नीचे भाग है इसमें हड्डियाँ ही नहीं होती, इसे कर्णपाली कहते हैं, ठीक है। क्या कहेंगे? कर्णपाली, जिसमें हड्डियाँ ना हों। और ये कान का ऊपरी हिस्सा है, ये भाग है जिसमें उपास्थि होती है।
अब उसके बाद हम क्या करना है, हमने जैसे इस चित्र में दर्शाया गया है, हमने मुट्ठी को बंद करना है और इस मुट्ठी को अपने कंधे के साथ ऐसे टच करना है। तो हम देखते हैं जहाँ पे हमारे पास खिंचाव होता है तो इसे हम मांसपेशियाँ कहते हैं, जो मांस की पेशियाँ होती हैं, जो हड्डियों के साथ जुड़ी होती हैं, ठीक है। और यही गति करने में हमारी सहायता करती हैं। तो जब भी हम बाजू को हिलाते हैं तो मांसपेशियों में खिंचाव होता है या संकुचन होता है या शिथिलन होता है, तो जिसके कारण हम अपने हाथ को, पैर को, अपने शरीर को हिला सकते हैं। तो अस्थि को गति प्रदान करने में, ठीक है, अस्थि को गति प्रदान करने में दो पेशियाँ संयुक्त रूप से कार्य करती हैं, ठीक है। जब भी गति करती है ना कोई भी शरीर का हिस्सा, जैसे यहाँ पे तो बाजू को सीधा ऊपर उठा जा रहा है कंधे के की तरफ, और यहाँ पे बाजू को छोड़ा जा रहा है, ठीक है। तो जब हम बाजू को उठाते हैं तो ये मांसपेशियों में खिंचाव होता है, और जब बाजू को ढीला छोड़ते हैं तो मांसपेशियाँ फैल जाती हैं, तभी हम हमारे शरीर के विभिन्न भाग गति कर पाते हैं। अब जब हम अपने मुट्ठी को बंद करके अपने हाथ को ऊपर लगाते हैं तो दूसरे हाथ से हम इसे छू कर देखते हैं, ठीक है। तो आपको कोई उभरा हुआ भाग दिखाई देता है तो इसे हम पेशी कहते हैं। जैसे हम बोलते हैं ना भी इसकी मसल्स ये दिखा रहा है, अपनी बॉडी अच्छी तरह से बनाई हुई है, तो जिस बच्चे के या जिस व्यक्ति की बॉडी अच्छी तरह से बनी होती है तो उसके शरीर की जो पेशियां हैं, मसल्स हैं, वो बाहर से ही दिखाई देती हैं, ठीक है। तो इसे पेशी कहते हैं, मसल्स। फिर है संकुचन होता है, संकुचन होने के कारण पेशियां उभर आती हैं, यानी जब मांसपेशियों की लंबाई कम होगी, संकुचन होगा, तो वो बाहर की तरफ दिखाई देती हैं, ठीक है। अब हाथ को पुनः सामान्य स्थिति में जब लाते हैं तो पेशियों का क्या होगा, तो उसके बाद है तो संकुचन जब होता है, संकुचन की अवस्था में पेशी छोटी हो जाती है, कठोर हो जाती है और मोटी हो जाती है, यह अस्थि को खींचती है, ठीक है। और किसी अस्थि को गति प्रदान करने के लिए दो पेशियों को संयुक्त रूप से कार्य करना होता है। तो जब दो पेशियों में से कोई एक सिकुड़ती है तो अस्थि उस दिशा में खींच जाती है, हड्डी उस दिशा में खींच जाती है, ठीक है। और युगल की दूसरी पेशी लंबाई में बढ़ाकर यानी शिथिल हो जाती है। दूसरी मांसपेशी क्या होगी, शिथिल होगी, जिससे लंबाई बढ़ जाएगी और वो पतली हो जाती है, ठीक है। तो आ, अस्थि को विपरीत दिशा में गति करने के लिए अब शिथिल पेशी सिकुड़कर अस्थि को उसकी पूर्व स्थिति में खींचती है। ठीक है, तो इस तरह से अस्थियों में, मांसपेशियों में कभी शिथिलन होता है और कभी संकुचन होता है, जिसके कारण हमारे शरीर की मांसपेशियां जो हैं, जो हड्डियों के साथ जुड़ी होती हैं, वो हड्डियों को गति प्रदान करती हैं। तो ये हमने देखा कि हमारा शरीर में हड्डियाँ में गति कैसे होती है, यानी हम अपनी बाजू को कैसे हिला सकते हैं, कैसे चल फिर सकते हैं। तो अब हम जंतुओं की चाल देखेंगे, जंतु कैसे चलते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले केचुआ आता है। केचुआ कैसे चलता है, तो केचुए के बारे में देख लीजिए। तो केचुआ आपने ज़रूर देखा है, बरसातों के दिनों में ये बाहर आते हैं मिट्टी के टाइम निकल के। तो ये देखिए केचुए का चित्र है। तो केचुआ जो है आसानी से चल सकता है मिट्टी के ऊपर। ठीक है, तो ये केचुए की गति है जो दर्शाई गई है। अब केचुए का शरीर जो होता है, केचुए का शरीर एक सिरे को दूसरे से सटाकर रखे गए अनेक छल्लों से बना होता है। हमें ऐसा लगता है केचुआ जैसे इसका शरीर जो है अनेक छल्लों से मिलकर बना है जो एक दूसरे के पास रखे हुए हैं। अब केचुए के शरीर में हड्डियां तो नहीं होती, परंतु उनमें पेशियां होती हैं जो उसके शरीर को घटने और बढ़ने में उसकी सहायता करते हैं। तो चलने के दौरान केचुआ जो है अपने शरीर के पिछले भाग को भूमि में जकड़े रखता है और अगले भाग को फैलाता है। ठीक है, तो जो केचुआ है उसके शरीर में हड्डियां नहीं हैं, मांसपेशियां हैं, तो वो अपने शरीर की लंबाई को घटा और बढ़ा सकता है। तो जब केंचुआ आगे चलता है ना, तो शरीर के पिछले भाग को वो भूमि में जक जक गड़ा लेता है, जकड़े रखता है और अगले भाग को फैलाता है। उसके बाद अगले भाग को मिट्टी में, भूमि में गड़ा देता है और पिछले भाग को स्वतंत्र करके कर देता है। इसके पश्चात शरीर को संकुचित करता है और पिछला भाग आगे की ओर खींचता जाता है और ये प्रक्रम वो लगातार दोहराता रहता है, जिससे वो आगे की तरफ चलता है और वो गति करता है। ठीक है, फिर उसके बाद है आपके पास, उसके बाद जो केचुआ होता है वो ज़मीन पर कैसे टिकता है, तो उसके शरीर में छोटे-छोटे अनेक शूक यानी बाल जैसी संरचनाएं होती हैं। ये शूक पेशियों से जुड़े होते हैं और ये चलते समय मिट्टी में उसकी पकड़ को मजबूत बनाते हैं, जिससे वो आसानी से मिट्टी में चल सकता है आगे की तरफ। फिर उसके बाद है जो केचुआ होता है रास्ते में आने वाली मिट्टी को खाता है और उसका शरीर अनपचे पदार्थों को बाहर निकाल देता है। केचुए द्वारा किया गया कार्य मिट्टी को उपजाऊ बना देता है, जिससे पौधों को फायदा होता है। ठीक है, इसलिए केचुए जो होते हैं मिट्टी को उपजाऊ बनाते हैं। फिर उसके बाद घोंघा है। घोंघा कैसे चलता है तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे। घोंघा होता क्या है ये आपको दिखा देते हैं। तो अब ये घोंघे का चित्र है। ये देखिए, इसके सिर के ऊपर एक संरचना होती है, कठोर संरचना होती है, जिसके अंदर ये घोंघा जो होता है छिपा होता है। ठीक है, तो जब ये ये जो ऊपर वाली संरचना है ये इसको चलने में कोई भी सहायता नहीं करती। तो जब ये चलता है तो ये घोंघे का जो कठोर भाग है ये इसके शरीर के साथ आगे खींचा चला जाता है। तो ये घोंघा क्या काम करता है, ये इसके शरीर की रक्षा करता है। और जब घोंघा चलना आरंभ करता है तो ये इसका सिर जो है और पूंछ है जो इस घोंघे से बाहर निकलता है और ये फिर जैसे केंचुआ आगे चलता है वैसे ही ये भी आगे चलता है। ठीक है, तो ये कभी शरीर को छोटा कर देता है, फिर बड़ा कर देता है, उस प्रकार से ये आगे चलता रहता है। तो जब घोंघा चलता है तो उसमें से कवच का छेद खुलने पर उसमें से एक मोटी मांसल संरचना और सिर बाहर आते हुए दिखाई देता है। इस मोटी संरचना को हम उसका पैर कहते हैं, पाद कहते हैं, जो दृढ़ पेशियों का बना होता है, मांसपेशियों का बना होता है ये। तो जो पैर की लहरदार गति दिखाई देती है जब वो चलता है, ठीक है, जब वो घोंघा चलता है तो उसका पैर जो है लहरदार गति से आगे चलता है। फिर उसके बाद है, तो उसके बाद है आपके पास तिल चट्ठा। तिल चट्ठा क्या होता है, तो जिसे आप कॉकरोच भी कहते हैं, ठीक है, कॉकरोच कहते हैं, उसका नाम असली तिल चट्ठा है। इंग्लिश में कॉकरोच है, हिंदी में तिल चट्ठा। ज़मीन पर चलता है, दीवार पर चढ़ता है, वायु में भी उड़ता है। इसमें तीन जोड़ी पैर होते हैं। तो कॉकरोच में कितने पैर होते हैं? तीन जोड़ी। तीन जोड़ी का मतलब तीन एक साइड, तीन दूसरी साइड, छह पैर होते हैं इसके। ठीक है, तो जो चलने में सहायता करते हैं। उसके शरीर कठोर बाह्य कंकाल द्वारा ढका होता है। यह बाह्य कंकाल विभिन्न एककों की परस्पर संधियों द्वारा बनता है, जिसके कारण गति संभव हो पाती है।
ठीक है, कॉकरोच के कितने पैर होते हैं? छः पैर होते हैं और इसका शरीर जो है कठोर बाह्य कंकाल से ढका होता है। तो ये आप देख रहे हो कॉकरोच का चित्र है, तिलचट्टा इसे बोलते हैं हिंदी में, इंग्लिश में इसको कॉकरोच बोलते हैं। ठीक है, तो ये क्या है? तिलचट्टा है। इसमें तीन पैर एक साइड होते हैं, ठीक है, दूसरी साइड भी तीन पैर होते हैं, तो छः पैर होते हैं या तीन जोड़ी पैर इसके होते हैं। अब आगे है आपके पास पक्षी। अब पक्षी जो होते हैं हवा में उड़ते हैं, कुछ भूमि पर चलते हैं और बत्तख और हंस जैसे कुछ पानी में भी तैरते हैं पक्षी। इसलिए पक्षी जो है उड़ पाते हैं क्योंकि उनका शरीर उड़ने के लिए अनुकूलित होता है। तो जो पक्षियों की हड्डियाँ होती हैं उनकी हड्डियाँ हल्की और मजबूत होती हैं। कैसी हड्डियाँ होती हैं पक्षियों की? हल्की और मजबूत होती हैं। और पश्चपाद यानी पैरों की अस्थियाँ चलने और बैठने के लिए अनुकूलित होती हैं। और अगले पैर जो होते हैं, पैरों की हड्डियाँ रूपांतरित होकर पक्षी के पंख बनाते हैं। यानी जो अगले पैर हैं पक्षियों के, वो बदल कर पंखों के रूप में बन गए हैं। तो कंधे की अस्थियाँ मजबूत होती हैं और वक्ष की अस्थियाँ उड़ने वाली पेशियों को जकड़े रखने के लिए विशेष रूप से रूपांतरित होती हैं। ठीक है, तो पंखों को ऊपर नीचे करने में सहायता करती हैं ये। तो ये देखिए पक्षियों का कंकाल तंत्र है, ये कैसा कंकाल होता है उनके शरीर में। ठीक है, और ये बहुत मजबूत होती हैं और हल्की होती हैं और जो हड्डियाँ होती हैं ये बीच में से खोखली होती हैं इनकी हड्डियाँ। ठीक है, ये पक्षी का कंकाल है। फिर उसके बाद मछली कैसे चलती है? अब जो मछली का सिर होता है, मछली का सिर पूंछ उसके मध्य भाग की अपेक्षा पतला और नुकीला होता है। शरीर की ऐसी आकृति को धारा रेखीय आकृति कहते हैं। तो धारा रेखीय आकृति किसे कहते हैं? जिस की आकृति मछली के जैसी होती है। ठीक है, मछली का जो सिर है और पूंछ है वो बीच वाले भाग की अपेक्षा मोटे होते हैं, जिसके कारण वो पानी में बड़ी आसानी से तैर सकते हैं और इसे हम धारा रेखीय आकृति कहते हैं। तो मछली की जो विशेष आकृति के कारण वह जल में इधर उधर बाहर निकल जाती है और मछली जो है जल में सरलता से तैर सकती है। मछली का कंकाल जो है मजबूत हड्डियों से, पेशियों से ढका होता है। ठीक है, और तैरने की प्रक्रिया में वो शरीर का अगला भाग एक और मोड़ मुड़ जाता है और पूंछ जो है दूसरी दिशा में मुड़ती है। तो इसके कारण एक झटका सा लगता है जिससे मछली आगे की ओर बढ़ती है। ठीक है, तो इस प्रकार के क्रमिक ताल से मछली आगे की ओर तैरती रहती है और पूंछ के पंख इस कार्य में उसकी सहायता करते हैं। जैसे आप इस चित्र में देख रहे हो, जो मछली है उसका मुंह की दिशा कुछ और होती है, पूंछ की दिशा और दूसरी होती है, ठीक है। तो इस प्रकार से मछली जो है और पूंछ और मुंह की सहायता से आगे बढ़ती है, मछली गति करती है पानी में। अब आगे है आपके पास सर्प यानी सांप कैसे चलता है। तो सांप को चलते हुए आप लोगों ने देखा है, ठीक है। तो कैसे चलता है सांप, तो इसमें क्या होता है, जो सांप है फिसलते हुए आगे बढ़ता है। सांप का मेरुदंड लंबा होता है, शरीर की पेशियां जो हैं कमज़ोर होती हैं, असंख्य होती हैं, वे परस्पर एक दूसरे से जुड़ी होती हैं, ठीक है। और जो मांसपेशियां हैं मेरुदंड, पसलियों और त्वचा को एक दूसरे से जोड़े रखती हैं, ठीक है। तो इसमें जैसे आप चित्र में देख रहे हो, ये सांप का शरीर है, ठीक है। तो इसके शरीर पे अनेक वलय होते हैं बने हुए, अनेक वलय बन से बनता है और प्रत्येक वलय आगे की ओर धक्का देता है, जिसके कारण सर्प जो है फिसलता हुआ आगे तरफ की तरफ गति करता है। परंतु जो सांप की गति होती है वो सरल रेखा में नहीं होती, सीधी रेखा में उसकी गति नहीं होती। तो इस प्रकार से सांप जो है गति करता है। तो आपने देखा विभिन्न जंतु किस तरह की गति करते हैं, उनका शरीर कैसे चलता है, कैसे हमारा शरीर गति करता है, ठीक है। फिर उसके बाद है अपने शरीर को योग बेहतर बनाने के लिए योग हमें करना चाहिए नियमित रूप से। तो ये प्राचीन परंपरा है भारतीय। और संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाया जाता है। 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाया जाता है।